सरकार कहती है कि हमारा भी हार डेबलब कर गया कहा है हमारा गाउ तो अभी समझी दियाजादी से पहले जैसे था उएसा ही है लग रहा है कि हम लोग अंगरीच के भूलाब है ना यहाँ पर ससन आता है ना सरकार का घ्यान है देखे सड़क कहा है भार्थिय गाउं के विकास के लिए कई महत्पुड़ों जिनाये बना जिए है जिस विकास की अस्थम सड़क सुद्धा को मना जाता है लेकिन उतरभाग के पछुन चंपारंग जीले में कई ऐसे अदबासी बहुले गाउं है जिस गाउं को विकास में देखा है नहीं है गराम भतजला, पंचाइद धमवरा, परखन गवनाहा का एक दुरस्थ एरिया में पढ़ने वाला एक छूता सा गाउं है इस गाउं की अधी लगभग देड़ हजार है जो अपनी आतायाद के लिए स्वन ही सड़क बनाते हैं जो अब बंदिभाग इस पर भी रोख लगा दिया है इस गाउं में आज के दोर में सड़क और जंगल के वजह से ना इबुलेंस जाती है और ना ही कोई अधिकाई जाने आने में हम लोग का दिकत होता है जाने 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 छो किलो मेटर तो तब तक लिया तो हो जाएगा सब और इधर उदर गारी हो जाएगा तो में दर की भी बात होता है कि अब लेंस यहां पर नहीं आती है नहीं आता है सो गाउं के लोग परशव के दवरान महिलाओं को साइकी के चाहारे 20 किलोमेटर दूर रिफ्रास पता ले जाते हैं अब ऐसे में इस गाउं की बदपिस्मती कहा जाए या आधिकारियों की लप्रवा है नहीं भतुजला गाउं वास्तविक में बहुत पुराना गाउं है और वहां सरकार का जो नियम है बिहार सरकार का उस नियम के अनुसार के हर गाउं में बिजली और रोट का सुविधा दी जाएगी थो अगर वहां गाउं के लोग अगर चाहते हैं कि वहां परतिवेदन की जाए तो इससे पहले हम आपको यह बताना चाहते हैं कि भतुजला गाउं जो है वह वाल्मिकी ऊसह की वाल्मिकी तो हम उचित माध्यम से चिफ लाई वार्डन साब को बढ़ाएंगे उनकी अनुमती प्राप्त होने के उपरांथी वहां सरक का निर्मान करना संभग है। जिसके लिए मैं अपने समधाएं कि लोगों के साथ पर्खंद विकास प्रविकारी से बात करने जा रहे हैं। जिसके बात करने समधाएंगे निर्मान साफ बढ़ाया है। झाल झाल